चे महीने जेल में थे, कितना मुश्किल भरा वो सफर रहा है। आपके पाटी के मुखिया खुद अभी तिहार जेल में है, मनीश सोधिया तिहार जेल में है, सतेंदर जैन भी भी। मुश्किल वक्त में ही तो बहादरों की पहचान होती है। अब लोग किसी के आगे चुपने और डरने वाले नहीं हैं। कलतिहार जेल से छोटे और अब आस्तक के साथ एक्स्क्लूजब बातचीत के लिए हमारे साथ हैं। संजर जी, छे महीने का समय पाटी के इसी कुर्सी पे और अलग-अलग मंचों पे आपको देखना एक रेगलर अफेर हो गया था। छे महीने जेल में थे, कितना मुश्किल भरा वो सफर रहा है, इसलिए भी पूछ रहा हूँ, क्योंकि आपके पार्टी के मुख्या खुद अभी तिहार जेल में है, मनीशी सौदिया तिहार जेल में है, सतेंदर जैन भी वाईं। देखे ये हम लोगों के लिए मुश्किल वक्त है निश्चित रूप से, हमारे पार्टी के मुख्या अर्विन केजरिवाल जी जेल में है, मनीशी सौदिया जी सतेंदर जैन जी जेल में है, लेकिन मुश्किल वक्त में ही तो बहादरों की पहचान होती है, आज जिस अपने और डरने वाले नहीं है, केजरिवाल जी दिल्ली के दो करोन जनता के द्वारा चुने गे मुख्यमंतरी है, एक बार नहीं, तीन तीन बार, प्रचंड जना देश लेके, और क्या गुना है उनका, दिल्ली के लोगों के लिए अच्छी सिक्षा का इंतजाम कर रहे ह अच्छे स्वास्त का इंतजाम कर रहे हैं, फ्री बिजली दे रहे हैं, फ्री पानी दे रहे हैं, बुजर्गों की तीर्थ यात्रा करा रहे हैं, फ्री बस की यात्रा करा रहे हैं, एक हजार रुपए का आर्तिक सहायता दे रहे हैं, महंगाई कम कर रहे हैं, पर कैप्टा मुकदमे जूटे मुकदमे करकर के आप एक एक आदमी को जेल में डालते रहेंगे कभी हैमन सुरेन को कभी अर्विंद केजरिवाल को कभी भगवंत मान को कभी विजेन को कभी स्टालिन को कभी सिदा रमया को कभी रेवंतरेडी को तो पूरे हंदुस्तान में विपक्षाप खतम ही कर देंगे, ममतावानरजी को कभी पकल के जेल में डाल दंगे? तो ये लोक तंथर के हत्यारे लोग है, लोक तंथर को खतम करने वाले लोग है, इनका जवाद देश की जनता देगी और हमने तो नारा दिया है जेल का जावाब वोट से लेकिन जी बीज़ेपी की तरफ से कहा जा रहा है कि जेल में इसलिए हैं क्योंकि बरस्टा चार की नीती लाएते और ये भी आपके मामले में भी कहा जा रहा है कि बेल पे बाहर आए हैं तो इतना जशन क्यों पहली बात तो हमने जस्न के लिए निकलते ही पहला बाग कि मेरा क्या था कि ये जस्न का समय नहीं है जंग का समय है अब भाजपाईयों का नाम तो मैंने कल बताई दिया बंगारु जंता पार्टी जिस पार्टी का रास्टी अध्यक्ष रिश्वत खोरी के भारत माता के रक्षा सौधे मेरे श्वत खोरी के मामले में जिसको सजा हो चुकी हो वो जब भरस्टाचार के खिलाब बोलते हैं तो लगता है ओसामा बिनला देना इंसा पे उपदेश दे रहा है तो भाजपाईयों से कोई नहीं तिकता हमें नहीं सीखनी है देश की सबसे महा भरस्ट पार्टी है भा भाई बिन्ड क्यों होना है यह आंदोलन के कोक से जन्वीवी पार्टी हम बिन्ड क्यों होंगे किसलिए और लड़ेंगे मजबूती से कोई सवाल ही नहीं है जुकने का तो इसलिए मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि आज जो इन्होंने काम किया अर्विंद केजडिवा जी के साथ दिल्ली की दो करोन जनता और आमादमी पार्टी का एक एक कार करता और देश के लोग उनके साथ खड़े हैं जहां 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 आमादमी पार्टी के कंडिडेट हैं उनको जिताने के लिए काम करेंगे जहां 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 इंडिया गडवंदन के कंडिडेट हैं उनको जिताने के लिए काम करेंगे जेल का जवाब बोट से देगे आपका रोल और सुनीता केजरिवाल का रोल क्या होगा क्योंकि लगातार ये कयास चल रहे हैं कि क्या सुनीता केजरिवाल पार्टी की कमान समाल सकती है या दिल्ली में मुख्यमंतरी का पदवार देखे करते रहेंगे तो इसमें कहीं कोई प्रस्नी नहीं उठता यह अपनी तरफ से कयास कोई कुछ भी लगाता रहे केजरिवाल जी मुख्यमंत्री है त्रिट भी इशू कर रहे हैं कि अपोजिशन के स्टेट्स जो हैं अब आक्शन लेंगे बीजेपी के खिलाफ आप कल भी स्पीच में बात कह रहे थे कि तेलंगाना से लेके पंजाब में ने एक उधारन दिया क्या प्रधान मंत्री को कानून में एमिनिटी है अगर कानून सब के लिए बराबर है कल को एक मुकदमा केरला में लिखा जाएगा पांच मुकदमा बंगाल में लिखा जाएगा तीन मुकदमा मोहाली में पंजाब में लिखा जाएगा और प्रधान मंत्री जी से कहा जाएगा कि मोदी जी आईए जाँच में सामिल हो ये कि आप मोदी जी जाएंगे हमिस्ता जी से का जाएगा चलिए आप केरला आपको जाँच में सामिल होना है आपके खिलाप मुकदमा जाएंगे हमिस्ता जी तो आपने हम लोगों को बच्चा समझ रखा है हमारी गर्दन दबा के काम करेंगे यह हम होने नहीं देंगे इनके खिलाफ लड़ेंगे तो आज सक से एक्स्क्लूजब बाचीत में संजय सिंग दो टूक कह रहे हैं अर्विंद केश्रिवाल मुख्यमंतुरी बने रहेंगे और पार्टी लोकसभा चुनाओं में कैम्पेण के लिए जो जम्मेदारी देगी उसको निभाएंगे वीडियो सही होगी रविकान तोतावार के साथ महमित भारदवाज दिल्ली